नमस्कार दोस्तों, ReEducation academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। आरबीआई ने अपनी मौद्रिक नीति के अंतर्गत अभी हाल में ही 0.25% की इसमें वृद्धि करते हुए इसे 6.50 निर्धारित कर दिया है। और यह पिछले छः बार में अगर देखा जाए तो आरबीआई के स्तर से अपनी मौद्रिक नीति में रेपो रेट को वृद्धि की गई है। हालांकि इसमें 25 बेसिक पॉइंट भी इसे कहा जाता है, जिसे 0.25% की वृद्धि माना जाता है। और इस आधार पर पिछले छः बार में हर बार वृद्धि की गई है और इस बार आरबीआई ने मौद्रिक नीति के अंतर्गत रेपो रेट की दर को 0.25% बढ़ा करके 6.5% निर्धारित किया गया है। यह पिछला छः बार ऐसा अवसर है जबकि आरबीआई के स्तर से रेपो रेट में वृद्धि की गई है। तो यह रेपो रेट का क्या आशय है, रेपो रेट कैसे बढ़ता है और इसका क्या प्रभाव पड़ता है, रेपो रेट के माध्यम से क्या उद्देश्य पूरा करना चाहता है आरबीआई, अर्थात आरबीआई का क्या उद्देश्य होता है मौद्रिक नीति के अंतर्गत रेपो रेट को बढ़ा करके, इससे संबंधित एक समझ का होना आवश्यक है। और ये पूरे इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। आपके प्रीलिम्स के साथ साथ जो है मेंस में अगर टिप्पणी पूछता है या यहाँ से संबंधित कोई सवाल अन्य तरीके से भी पूछा जाता है तो यह कॉन्सेप्ट आपको इससे संबंधित सवालों के उत्तर देने और प्रभावी ढंग से अपने उत्तर को उत्तर पुस्तिका में लिखने में आपका मदद करता है। तो हम लोग थोड़ा सा इसको इन पॉइंट्स के माध्यम से देख लेते हैं कि इसका आशय क्या है और ये कैसे वृद्धि होती है इसमें या कमी होती है। ये हो गया, इसका प्रभाव क्या होता है और अगला जो है इसके उद्देश्य क्या होते हैं, इसको बढ़ाने के या घटाने के क्या उद्देश्य हो सकते हैं। आरबीआई के द्वारा अपनी मौद्रिक नीति में इसे घटाया भी जा सकता है और इसे बढ़ाया भी जा सकता है। और इसके माध्यम से आरबीआई एक उद्देश्य को पूरा करना चाहता है, यानी कि लिक्विडिटी को कंट्रोल करना चाहता है। हालांकि लिक्विडिटी क्या है इसके इसको भी हम लोगों ने इकोनॉमी के टॉपिक में बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, लेकिन संक्षिप्त में हम यहाँ पर बता देंगे कि लिक्विडिटी क्या है अभी आगे चल करके। तो सबसे पहले हम रेपो रेट को ही समझ लेते हैं कि रेपो रेट क्या है। वास्तव में आरबीआई के द्वारा जिस दर पर अपने वाणिज्यिक बैंकों को ऋण दिया जाता है वह दर रेपो रेट कहलाती है। इसको रिपर्चेज ऑप्शन रेट भी कहा जाता है, रिपर्चेज ऑप्शन रेट भी कहा जाता है।
तो वह दर होती है जिस पर आरबीआई अपने वाणिज्यिक बैंकों को ऋण देती है। यदि इसमें वृद्धि की जाती है तो जो ऋण दिया गया है वो महंगा हो जाएगा और पुनः वाणिज्यिक बैंकों के द्वारा अलग अलग क्षेत्रों में जो ऋण दिए गए हैं वो भी महंगे हो जाएंगे और इससे ये प्रभाव पड़ेगा कि जो आपके पर्सनल लोन है, होम लोन है, ऑटो लोन है, ये सारे लोन की ईएमआई बढ़ जाएगी या अगर किस्तें कहा जाए तो बढ़ जाएंगी, रेट वही, किस्त वही रहेगी, किस्तों की संख्या बढ़ जाएगी या किस्तों की संख्या वही रहेगी तो किस्त की दर बढ़ जाएगी। तो यह इसका एक प्रभाव भी पड़ता है। और ये कैसे निर्धारित होता है तो मौद्रिक नीति की समिति होती है। जैसे इस बार ही आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने ये घोषित किया कि आरबीआई में 25 बेसिक पॉइंट यानी कि 0.25% की इसमें वृद्धि की गई है और इससे संबंधित छह सदस्यों की एक समिति होती है। छह सदस्यों की एक छह सदस्यीय समिति है। इसमें चार और दो के अनुपात में सहमति व्यक्त की गई, यानी कि चार लोगों ने इसको बढ़ाने के लिए जो है सहमति दिया। इस आधार पर रेपो रेट की दर को बढ़ा दिया गया। तो आपने ये समझा कि रेपो रेट क्या है, यानी कि आरबीआई के द्वारा जिस दरों पर अपने वाणिज्यिक बैंकों को ऋण दिया जाता है वह दर रेपो रेट कहलाती है। और चूंकि जब वृद्धि की जाती है तो ऋण महंगा हो जाता है और उसी के अनुपात में या उसी आधार पर वाणिज्यिक बैंक जब विभिन्न क्षेत्रों में, चाहे वो होम लोन हो, कार लोन हो, पर्सनल लोन हो, जिस भी प्रकार से ऋण देती है तो उस पर वह ज़्यादा दर से ब्याज वसूलती है। इस आधार पर वह महंगा हो जाता है लोन। अब इसके पीछे का उद्देश्य ये होता है कि आरबीआई इकोनॉमी में लिक्विडिटी को नियंत्रित करना चाहती है। लिक्विडिटी से तात्पर्य किसी वस्तु की या किसी फैक्टर कारक की वह विशेषता जिससे बिना किसी क्षति के उसको नगद में बदला जाता है। तो रुपए को बिना किसी क्षति के सबसे ज़्यादा नगद जो है वो मुद्रा ही होता है, इसलिए इसको सबसे ज़्यादा तरल माना जाता है। तो यहाँ पे लिक्विडिटी कंट्रोल को वो मुद्रा के रूप में देखता है। तो मुद्रा जितनी ही ज़्यादा अर्थव्यवस्था में होगी उतना ही कहा जाएगा कि तरलता अर्थव्यवस्था में उतनी ही ज़्यादा है। तो तरलता को नियंत्रित करने के उद्देश्य से या अर्थव्यवस्था में मुद्रा की मात्रा को घटाने और बढ़ाने के उद्देश्य से इसको बढ़ाया और घटाया जाता है कि जब इसको बढ़ा दिया जाएगा तो वो मात्रा घट जाएगी, क्योंकि ऋण जब महंगा हो जाएगा तो लोग जो है उसे कम ऋण लेंगे और अर्थव्यवस्था में पैसा कम पहुंचेगा। कम पहुंचेगा तो इसका क्या प्रभाव पड़ेगा कि लोगों की परचेज करने की शक्ति घटेगी।
या जब घट जाता है रेपो रेट तो उस समय ऋण सस्ता हो जाता है, तो बैंक भी कम दरों पर आरबीआई से ऋण प्राप्त करता है और ऐसी स्थिति में जब वो कम दरों पर ऋण प्राप्त करेगा तो वह कम दरों पर जनता को या विभिन्न प्रकार के ऋणों में कम दरों पर ऋण दे सकेगा और उसकी ईएमआई कम होगी, यानी कि जनता पर उसके आर्थिक बोझ कम होंगे। तो इससे ज़्यादा मात्रा में इकॉनमी में मुद्रा पहुंचेगी। तो ये आरबीआई के द्वारा निर्धारित किए गए रेपो रेट के संदर्भ में एक व्यवस्था है। इसके माध्यम से आरबीआई चूंकि इकोनॉमिकली जो मुद्रा से संबंधित नीतियां होती हैं, मौद्रिक नीति, वो आरबीआई के द्वारा बनाया जाता है और इसका उद्देश्य यही होता है कि अर्थव्यवस्था में उतार चढ़ाव को रोका जा सके, कीमतें ज़्यादा ना बहुत बढ़ने पाए, अर्थव्यवस्था में विकास की एक निश्चित दर हो सके, अनएम्प्लॉयमेंट ना बढ़ने पाए, मुद्रास्फीति ना बहुत बढ़ने पाए। मुद्रास्फीति जीरो भी नहीं ठीक मानी जाती, इसीलिए दो से ढाई परसेंट तीन परसेंट की मुद्रास्फीति मानी जाती है कि ये सही है, अर्थव्यवस्था के विकास के लिए इतना होना आवश्यक भी है। तो इन सभी आर्थिक कारकों में संतुलन स्थापित करने के उद्देश्य से आरबीआई के द्वारा रेपो रेट को एक युक्ति के रूप में लिया जाता है और इसी के अंतर्गत इस बार की मौद्रिक नीति में 25 बेसिक पॉइंट या 0.25 परसेंट की वृद्धि करते हुए रेपो रेट की दर को 6.5 प्रतिशत निर्धारित कर दिया है, जिससे ऋण थोड़े से महंगे होंगे और वाणिज्यिक बैंकों के द्वारा अन्य सभी क्षेत्रों में दिए जाने वाले ऋण की भी दर थोड़ी सी महंगी हो जाएगी। Car loan, auto loan, home loan की दरें जो है बढ़ जाएंगी। तो ये पूरी भी कहानी इकोनॉमी के एक महत्वपूर्ण सेक्शन को समझने के लिए, इससे संबंधित प्रश्नों को अगर पूछा जाता है तो उसे लिखने के लिए जो ये सारे चीज़ें जो है आपका मदद करेंगी। तो उम्मीद करते हैं कि रेपो रेट का आशय, रेपो रेट में वृद्धि कैसे होती है, जैसा कि एक समिति होती है और वह समय समय पर बैठ करके इस पर निर्णय लेती है। तो इस बार छः सदस्यों में दो के बदले चार लोगों ने इसे वृद्धि करने के पक्ष में वोट दिया और इस आधार पर यह बढ़ाया गया। तो ये कैसे बढ़ता है, इसका प्रभाव क्या होता है कि लिक्विडिटी नियंत्रित होती है, कम किया जाता है तो लिक्विडिटी बढ़ती है और बढ़ाया जाता है तो लिक्विडिटी कम होती है, इससे ऋण महंगे हो जाते हैं। ये सारे इसके प्रभाव होते हैं। इसका उद्देश्य जो है लिक्विडिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ही आरबीआई के द्वारा लिया जाता है। तो उम्मीद करते हैं कि ये टॉपिक आप लोगों को समझ में आया होगा। करंट से संबंधित एक महत्वपूर्ण टॉपिक है और आने वाले समय में हम लोग इसी तरीके से इकॉनमी के साथ साथ अन्य सभी बिंदुओं से और विषयों से संबंधित टॉपिक को लेकर के मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।